हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Rahul Jain insurance group. So friends, आज हम इस सीरीज के अंदर बात करने वाले हैं Life Insurance के अंदर कि कौन-कौन से प्रोडक्ट्स होते हैं, कौन से प्रोडक्ट्स आपको समझना बहुत ज़रूरी है Life Insurance business करने के लिए। सो, आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कि आपको Life Insurance प्रोडक्ट को समझने के लिए आपको बेसिक फंडामेंटल समझना बहुत ज़रूरी है कि Life Insurance के अंदर कौन-कौन से बेसिक प्रोडक्ट्स होते हैं जिससे आप लोगों को कन्विंस करके आप उनको बेनिफिट दे सकते हैं, उनकी फैमिली को प्रोटेक्ट कर सकते हैं और साथ के साथ आप अपनी इनकम को भी जनरेट कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इस सीरीज के अंदर कि आप अपने इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि आप किस तरीके से लोगों को बेनिफिट बता सकते हैं Life Insurance प्रोडक्ट्स का और उनकी फैमिली को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे कि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए और आप कंप्लीट सीरीज को देखकर अपने Insurance Advisory Business को ग्रो कर पाए। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूं कि कौन-कौन से मार्केट के अंदर प्रोडक्ट्स अवेलेबल है जिससे आप अपना Life Insurance प्रोडक्ट करके और लोगों को कन्विंस करके, लोगों को सजेस्ट करके आप अपने इनकम को बढ़ा सकते हैं, साथ में उनकी फैमिली को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं आपको बताता हूं कि types of life insurance, types of life insurance क्या होते हैं। सो बेसिकली अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ Life Insurance के अंदर सबसे पहले एक आता है जिसको हम बोलते हैं प्रोटेक्शन, या हम बोलेंगे इसको ओनली रिस्क कवर प्लान। ये सिर्फ रिस्क कवर को कवर करता है, मतलब कि आपको यहां पर प्रो, जो प्योर आपका रिस्क कवर है, इसको हम प्योर रिस्क कवर भी बोल सकते हैं। प्योर रिस्क कवर प्लान है जो आपको इस कैटेगरी के अंदर आता है, जिसको हम आज की लैंग्वेज में हम बोलते हैं टर्म प्लान, राइट। इसके अलावा दूसरी साइड में अगर हम टाइप्स ऑफ insurance की बात करें Life Insurance की, सो यहां पर आता है आपका प्रोटेक्शन प्लस इसमें आपकी होती है इन्वेस्टमेंट या we can say saving. आपके इस प्लान के अंदर सेविंग प्लस रिस्क कवर दोनों चीजें इंक्लूड होती हैं। अभी हम इसको डिटेल में भी समझेंगे कि ये क्या होता है और किस तरीके से वर्क करता है, एंड ये प्रोटेक्शन वाला जो प्लान है प्लस सेविंग, जिसके अंदर सेविंग कंपोनेंट है, तो इसके अंदर कैसे ये वर्क करता है, राइट। इसको हम अगर आज की डेट में बात करें तो इसको हम बोलते हैं एंडोमेंट प्लान। एंडोमेंट प्लान के अंदर आपको यहाँ पर सेविंग का कंपोनेंट प्लस रिस्क कवर दोनों का बेनिफिट मिल जाता है। अगर हम टर्म प्लान की बात करें तो यहाँ पर आपको सिर्फ रिस्क कवर का बेनिफिट मिलता है, राइट। सो यहाँ पर नॉर्मली दो ही तरीके के टर्म प्लान होते हैं, सॉरी दो, दो ही तरीके के Life Insurance के प्रोडक्ट्स होते हैं। एक होता है जिसके अंदर रिस्क कवर इन्वॉल्व होता है, एक होता है जिसके अंदर risk cover plus saving component, दोनों चीजें इन्वॉल्व होती हैं। अब हम बात करेंगे कि टर्म प्लान किस तरीके से काम करता है, टर्म प्लान के बेनिफिट्स क्या-क्या होते हैं, उसके अंदर क्या-क्या एड ऑन कवर्स हो सकते हैं। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे टर्म प्लान के अंदर।
कि टर्म प्लान वर्क कैसे करता है। बेसिकली मैं आपको इस वीडियो के अंदर यहाँ पर बताने वाला हूँ कि फंडामेंटल क्या है, मतलब कि आपको एटलीस्ट एक बार यहाँ पर आज हम कोई भी प्रोडक्ट, किसी भी कंपनी के प्रोडक्ट की बात नहीं कर रहे हैं, मैं आपको जस्ट फंडामेंटल क्लियर कर रहा हूँ जिससे कि आपको कोई भी प्रोडक्ट समझने में आपको प्रॉब्लम ना आए, राइट। सो टर्म प्लान के अंदर हम बात करेंगे कि क्या होता है, किस तरीके से वर्क करता है। मान के चलते हैं कि एक पर्सन है जिसकी एज थर्टी है, थर्टी ईयर्स का पर्सन है और वो चाहता है कि यार मेरे को एक ऐसा रिस्क कवर प्लान मिल जाए, क्योंकि मैंने आपको बताया था टर्म प्लान जो होता है वो ओनली रिस्क को कवर करता है, राइट। सो आपने अगर थर्टी ईयर्स का कोई पर्सन है और वो चाहता है कि भाई मेरे को एट्टी ईयर्स तक अगर मान लीजिए कुछ हो जाता है, मान लीजिए उसके साथ कोई दुर्घटना मिसहैपनिंग हो जाती है, डेथ हो जाती है, और आज की डेट में क्योंकि बहुत सारे लोग कोविड के साथ भी चले गए हैं, सो यहाँ पर आप देखिए आज हर किसी के दिमाग में, हर किसी के माइंड में एक क्वेश्चन होता है कि भगवान ना करे कल मेरे को कुछ हो जाए तो मेरी फैमिली जो मेरे ऊपर डिपेंड है, क्योंकि मेरा जो फैमिली को मैं फाइनेंशियल सपोर्ट देता हूँ या मेरी फैमिली को जो भी मेरी साइड से इनकम जनरेट होके आती है, सो मेरी फैमिली कहीं ना कहीं मेरे ऊपर डिपेंड है फाइनेंशियली। अगर मेरे को कुछ हो गया तो फाइनेंशियल लॉस जो है फैमिली को होने वाला है, राइट। सो यहाँ पर एक माइंड में क्वेश्चन होता है कि अगर कल को मेरे को कुछ हो गया तो मेरी फैमिली को कोई रिस्क कवर का प्लान मिल जाए, मतलब कि उसको कोई लमसम अमाउंट मिल जाए, बेनिफिट मिल जाए, राइट। सो वो चाहता है कि मेरे को अस्सी साल तक कुछ ऐसा बेनिफिट कि अगर मेरे को कुछ हो जाए तो मेरी फैमिली को लमसम अमाउंट मिल जाए, राइट। सो यहाँ पर मान लीजिए थर्टी ईयर्स का कोई पर्सन है और वो एट्टी ईयर्स तक पॉलिसी लेता है, ठीक है। सो यहाँ पर उसका ड्यूरेशन कितना हो गया पॉलिसी का, फिफ्टी ईयर्स। सो ये ड्यूरेशन है। सो इस ड्यूरेशन के बीच में अगर मान लेते हैं यहाँ पर पर्सन को नॉर्मल डेथ हो जाती है, नॉर्मल डेथ हो जाती है इस थर्टी ईयर्स से लेके एटी ईयर्स के बीच में, सो यहाँ पर उसकी नॉर्मल डेथ पे उसको जो मिलता है वो मिलता है सम इंश्योर्ड। जस्ट वेट, या सम इंश्योर्ड। सम इंश्योर्ड का मतलब होता है, इसको हम बोलते हैं रिस्क कवर अमाउंट, या इसको हम बोलते हैं कि जितने का उसने पॉलिसी बाय की है, पॉलिसी बाय सम इंश्योर्ड। अब ये सम इंश्योर्ड क्या है इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। सम इंश्योर्ड का मतलब है जो ये पर्सन है थर्टी इयर्स का, अब ये कहता है कि मेरे को एक करोड़ का रिस्क कवर चाहिए। इसने क्या बोला, रिस्क कवर चाहिए, ठीक है। सो ये जो रिस्क कवर है इसको हम टेक्निकल लैंग्वेज में या insurance की लैंग्वेज में सम इंश्योर्ड बोलते हैं कि अगर मान लीजिए इस पर्सन ने एक करोड़ का सम इंश्योर्ड लिया है तो कल को अगर इसके साथ कोई मिसहैपनिंग डेथ हो जाती है, सो इसके केस में उसकी फैमिली को यहाँ पर सम इंश्योर्ड मिल जाएगा। ये किसको मिलता है, नॉमिनी को, जो उसका नॉमिनी होगा, राइट। अब मान लेते हैं कि यहां पर उसने थर्टी इयर्स की एज पे पॉलिसी लिया था यहां पर उसने 30 इयर्स की एज पे पॉलिसी लिया था और ये 80 इयर्स तक लिया था। अब इस ड्यूरेशन से लेकर 80 इयर्स तक मान के चलते हैं उसको कुछ नहीं होता, ठीक है, उसको कुछ नहीं होता। और इस केस में क्या होगा, जो उसने यहाँ पर प्रीमियम पे किया है, मान के चलते हैं उसने प्रीमियम पे किया है दस हजार रुपये। यहाँ पर जस्ट मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, आप इसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ठीक है। दस हजार रुपये यहाँ पर मैंने मान के चला कि यहाँ पर एक साल का जो प्रीमियम है पर एनम दस हजार था, ठीक है। सो ये पचास साल की पॉलिसी है, आपने देखा अभी पचास साल की पॉलिसी है, तो इसने पचास साल तक कितना प्रीमियम पे कर दिया, पांच लाख। अब इसके माइंड में क्वेश्चन है कि भाई मैंने पांच लाख रुपए पचास साल तक दिया, अगर मेरे को कुछ नहीं होता तो जो मैंने यहाँ पर पांच लाख रुपए टोटल पे किया, यहां पर ये पैसा जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर उसके अंदर हम इस प्लान के अंदर बात कर रहे हैं कि इसको ओनली एंड ओनली यहां पर रिस्क कवर का बेनिफिट होगा, ठीक है। कि अगर मान लीजिए आज मिस्टर ए ने 30 साल की एज पे 80 साल तक का रिस्क कवर लिया एक करोड़ का, जिसके लिए एवरी ईयर उसने दस हजार पे किया, तो कंपनी यहां पर पहले दिन से दस हजार के अगेंस्ट उसको एक करोड़ का रिस्क कवर दे रही थी। अगर मान लीजिए भगवान ना करे कि आज अगर उसने 30 साल की एज पे प्लान लिया था और कल को दो साल के बाद मान लेते हैं कि 32 साल की एज पे उसके साथ कुछ हो जाता, तो उसने टोटल प्रीमियम दिया था बीस हजार, क्योंकि दो साल प्रीमियम दिया, उसको फैमिली को उसको कितना बेनिफिट मिला, एक करोड़। सो, अगर मान लीजिए इन केस उसको कोई मिसहैपनिंग हो जाती है, नॉर्मल डेथ हो जाती या एक्सीडेंटल डेथ हो जाती, तो उसकी फैमिली को यहाँ पर, उसके नॉमिनी को यहाँ पर एक करोड़ मिल जाता। क्लियर है? तो ये हमारा जो प्लान है, ये जो हमारा टर्म प्लान है, ये कहीं ना कहीं आपको समझने की जरूरत है कि ये हमारा only and only risk cover के लिए काम करता है, ठीक है। सो यहाँ पर टर्म प्लान का सिर्फ एक ही पर्पस है कि लोग अपने लाइफ को सिक्योर करने के लिए या अपनी फैमिली को कोई फाइनेंशियल लॉस ना हो जाए, मेरी वजह से अगर कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, मेरे को कुछ दिक्कत हो जाती है, तो फैमिली को कोई फाइनेंशियल लॉस ना हो, इसीलिए लोग यहाँ पर अपना टर्म प्लान कराते हैं, ठीक है। बात करते हैं टर्म प्लान कौन कर सकता है, ठीक है। टर्म प्लान के अंदर और कौन-कौन से एड ऑन कवर्स हो सकते हैं। अब मान लीजिए यहाँ पर आपने समझा टर्म प्लान क्या है। इसके अलावा मैं बताता हूँ टर्म प्लान के अंदर आपको एक्सीडेंटल राइडर आप कवर ले सकते हैं। एक्सीडेंटल राइडर का मतलब क्या है कि अगर इनकेस एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है तो उसको यहाँ पर टू एक्स अमाउंट मिलेगा, एक करोड़ की जगह दो करोड़ मिलेगा, ठीक है। यहां पर होता है क्रिटिकल इलनेस राइडर।
अब क्रिटिकल इलनेस राइडर का मतलब है जानलेवा बीमारी। अगर मान लीजिए कोई पर्सन 30 साल की एज पे फिट एंड फाइन है और आगे आने वाले 10 साल बाद मान लीजिए 40 की एज पे उसको कोई जानलेवा बीमारी हो जाती है, मान लेते हैं एग्जांपल के लिए क्योंकि हम ले रहे हैं यहाँ पर कि कैंसर की प्रॉब्लम हो जाती है और उसकी वजह से उसको प्रॉब्लम हो गई, ठीक है। सो कैंसर डिटेक्ट होते ही अगर उसने राइडर लिया हुआ है तो कैंसर डिटेक्ट होते ही जितने का उसने राइडर लिया होगा इस राइडर का भी सम इंश्योर्ड होता है, ठीक है। सो जो आपका बेसिक टर्म प्लान है उसका अगर 1 करोड़ है तो यहाँ पर भी आप मान लीजिए 10 लाख, 5 लाख, 20 लाख, 25 लाख का इस वाले राइडर का सम इंश्योर्ड ले सकते हैं, ठीक है। कस्टमर ने मान लीजिए 10 लाख का राइडर लिया था क्रिटिकल इलनेस वाला, तो अगर उसको क्रिटिकल इलनेस डिटेक्ट हो गई तो उसको यहाँ पर इमीडिएटली 10 लाख रुपए पे हो जाएंगे, ठीक है। Payable critical illness rider sum insured, ठीक है। सो यहाँ पर क्या होगा, अगर उसको यहाँ पर डिटेक्ट हो जाता है पॉलिसी ड्यूरेशन के बीच में, जो भी कंपनी ने यहाँ पर पॉलिसी दिया है, तो अगर उसने राइडर लिया था और राइडर के अंदर 10 लाख का सम इंश्योर्ड और उसको पॉलिसी के बीच में डिटेक्ट हो जाता है, उसको ये प्रॉब्लम निकल के आ जाती है, तो यहाँ पर उसकी, उसको खुद को, क्योंकि उसको अपनी जान बचानी है, इलाज कराना है, तो कंपनी क्या करेगी, ये जो अमाउंट होगा जो इसने 10 लाख का राइडर लिया है वो अमाउंट पे कर देगी क्लाइंट के अकाउंट में, राइट। दूसरी चीज, इसके अलावा एक और राइडर होता है जिसको हम बोलते हैं डिसेबिलिटी राइडर। डिसेबिलिटी राइडर का भी सम इंश्योर्ड होता है, ठीक है। अब मान लीजिए किसी ने प्लान लिया था, वो डिसेबल हो जाता है, उसके एक्सीडेंट में मान लीजिए दोनों हाथ दोनों पैर चले जाते हैं, या किसी भी वजह से वो अपने आ, काम पर नहीं जा पाता, काम नहीं कर पाता, अपने बिजनेस को या अपनी जॉब को नहीं चला पाता, तो उस केस में मान लीजिए उसने यहाँ पर भी 10 लाख का सम इंश्योर्ड लिया था और ये वाला राइडर भी उसने पॉलिसी के साथ ले लिया था, ठीक है। सो इन केस अगर उसको कुछ होता है तो यहाँ पर उसको अमाउंट ये पेबल हो जाएगा। अगर उसको डिसेबिलिटी हो जाती है, इसको हम बोलते हैं टोटल परमानेंट डिसेबिलिटी, ठीक है, टोटल परमानेंट डिसेबिलिटी, ठीक है। टोटल परमानेंट डिसेबिलिटी का मतलब अब वो दोनों तरीके से या पूरी तरीके से वो काम नहीं कर सकता, जॉब पर या बिजनेस पर नहीं जा सकता, सो उसको डिसेबिलिटी राइडर का सम इंश्योर्ड पे हो जाएगा। क्लियर है? सो यहाँ पर ये राइडर्स मैं बता रहा हूँ क्योंकि फंडामेंटल क्लियर होना बहुत जरूरी है। एक होता है प्रीमियम वेवर राइडर, इसको पीडब्ल्यू, पीडब्ल्यूडी भी बोलते हैं, ठीक है, प्रीमियम वेवर राइडर, ठीक है। इसको पीडब्ल्यूडी इसलिए बोलते हैं, प्रीमियम वेवर डिसेबिलिटी राइडर बोलते हैं वैसे, बट इसको पीडब्ल्यूबी समझो आप, ठीक है, पीडब्ल्यूआर समझो, प्रीमियम वेवर राइडर। अब मान लीजिए अब वो कहता है कि भाई मैं तो डिसेबल हो गया हूँ, ठीक है, डिसेबिलिटी के केस में मैं पैसे भी नहीं कमा सकता, अपनी फैमिली के लिए कुछ नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है। सो इस केस में आप मेरा प्रीमियम माफ़ कर दीजिए, मेरे को आगे प्रीमियम ना देना पड़े, क्योंकि वो दस हज़ार रुपये तो वहाँ दे रहा था, प्लस वो यहाँ पर अगर वो राइडर ले रहा है तो उसका भी यहाँ पर एड ऑन पे प्रीमियम बढ़ जाता है, ठीक है। अब वो कहता है मेरे को अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो जाती है तो मैं यहाँ पर अपना प्रीमियम बंद करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर अगर इन केस उसको कुछ हो जाता है तो उसका प्रीमियम क्या हो जाएगा, प्रीमियम स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर उसका प्रीमियम स्टॉप हो जाएगा। नॉर्मली यही चार तरीके के राइडर्स होते हैं टर्म प्लान के अंदर। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि टर्म प्लान क्या है, टर्म प्लान में क्या-क्या राइडर्स हैं, वो आई थिंक आपको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा मैं बात करूंगा, अगर कोई भी मान लीजिए टर्म प्लान लेना चाहता है, सो टर्म प्लान के लिए सबसे मस्ट जो है वो आपकी एज है। आपको 18 साल से ऊपर की एज अगर आपकी होगी तो आप टर्म प्लान ले सकते हो। कुछ कंपनी में टर्म प्लान की मैक्सिमम एज भी डिसाइडेड है कि 60 साल, या फिर किसी कंपनीज के अंदर यहाँ पर 65 इयर्स भी है, कुछ कंपनी में 70 इयर्स भी है, और आई थिंक कुछ में 75 भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। बट मैं आपको बोलूँगा नॉर्मली अगर कोई भी पर्सन है टर्म प्लान लेना चाहता है तो 60 साल या 65 साल तक ही ले सकता है। उसके ज़्यादा एज पे अगर वो लेता है तो प्रीमियम बहुत हायर साइड हो जाता है, कस्टमर उस एज में नहीं ले सकता, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर मैंने एंट्री एज और एग्जिट एज बता दी टर्म प्लान के लिए। अगर कोई भी पर्सन इनकम करता है, इनकम जनरेट करता है, चाहे वो जॉब करता है, चाहे वो बिजनेस करता है, चाहे वो सेल्फ एम्प्लॉयड है, चाहे फ्रीलांसर है, चाहे वो कुछ और भी काम करता है किसी भी तरीके का, ठीक है। सो अपनी इनकम को जनरेट करता है वो ही पर्सन टर्म प्लान के लिए एलिजिबल होगा, टर्म प्लान ले सकता है। अब यहाँ पर अगर मान लीजिए आप लोग आते हैं कि भाई स्टूडेंट है, मेरी फैमिली में कोई बच्चा है जिसका insurance करना है, तो वो नहीं होगा। कोई हाउसवाइफ है उसका insurance करना है तो नहीं होगा, ठीक है। सो यहाँ पर कंपनी क्या कहती है कि अगर आपको कुछ हो जाता है, क्योंकि आप अपनी फैमिली के लिए एक रोल मॉडल हो, ठीक है, तो आप अगर बिजनेस करते हो, जॉब करते हो, फ्रीलांसर हो, कुछ भी हो, तो आप अपनी फैमिली को चला रहे हो। अगर इन केस आपको कुछ हो जाता है तो आपके ना रहने पर आपका जो फैमिली का फाइनेंशियल लॉस है उसको हम रिकवर कर सकें, इसलिए लोग टर्म insurance कराते हैं। कंपनी का कंसेप्ट भी वही है, राइट। इसके अलावा अगर मान लीजिए आप यहाँ पर, इसके अलावा अगर मान लीजिए आप यहाँ पर इनकम के साथ में अगर आप यहाँ पर पॉलिसी लेते हैं या टर्म insurance लेते हैं, तो यहाँ पर आपको अपने इनकम प्रूफ के रूप में आपको 3 साल की आईटीआर देनी होगी विद कंपटीशन, प्लस अगर मान लीजिए आप जॉब करते हैं तो फिर आपको फॉर्म 16, ठीक है, या फिर सैलरी स्लिप, ये सारी चीज़ें आपको देनी होती है। बाकी ये सब हम डिटेल में एक दूसरी अगेन वीडियो में सीखेंगे कि डॉक्यूमेंटेशन का क्या प्रोसेस है, कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड रहते हैं, कौन सी डिटेल रिक्वायर्ड रहती है अगर किसी को टर्म प्लान कराना है। मैं जस्ट आपको बेसिक्स बता रहा था कि कौन पर्सन यहाँ पर टर्म प्लान ले सकता है और क्या-क्या डिटेल्स यहाँ पर कौन-कौन से डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है, राइट। इसके अलावा हम बात करेंगे अब नेक्स्ट पोर्शन की, जिसको हम बोलते हैं एंडोमेंट प्लान।
फ्रेंड्स, वीडियो थोड़ी लंबी है, थोड़ा सा समझना, थोड़ा सा पेशेंस रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके फंडामेंटल क्लियर हैं, चीज़ें क्लियर हैं, तो आपको काम करने में भी मज़ा आएगा, आपको चीज़ें समझने के बाद समझाने में भी लोगों को मज़ा आने वाला है, राइट। तो एक बार थोड़ा सा फोकस कीजिएगा, थोड़ा सा टाइम दीजिएगा इस वीडियो को। अगर आप पे कोई भी डाउट है तो यहाँ तक आपको मैक्सिमम चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि यहाँ पर होता क्या, ठीक है। सो जैसा कि मैंने आपको बताया था, एंडोमेंट प्लान के अंदर ये आपका रिस्क कवर भी कवर करता है, साथ में सेविंग का कॉम्पोनेंट भी कवर करता है। यहाँ पर आपको सेविंग भी मिल जाती है और आपको यहाँ पर रिस्क कवर का बेनिफिट भी मिल जाता है, ठीक है। मान लेते हैं कोई पर्सन है जो कि थर्टी एज की, थर्टी ईयर्स की एज पे है। अब वो कहता है कि यार मेरे को ना 55 ईयर्स तक एक ऐसा प्लान चाहिए कि यहाँ पर मेरे को एक लमसम अमाउंट मिल जाए, ठीक है। वो कहता है जी मेरे को यहाँ पर मान लेते हैं कि 50 लाख रुपीज़ का एक लमसम अमाउंट मिल जाए। अब उसका पर्पस कुछ भी हो सकता है कि यहाँ पर हो सकता है उसके बच्चे की एजुकेशन आए, या उसके बच्चे की यहाँ पर मान लीजिए रिटायर, सॉरी, उसकी खुद के रिटायरमेंट की प्लानिंग हो सकती है, या फिर हो सकता है कि बच्चे की शादी की प्लानिंग कर रहा है, या कुछ भी वो प्लानिंग अगर कर रहा है तो वो अपने लमसम अमाउंट को वो इसीलिए कहीं ना कहीं सोच कर चल रहा है कि यार मेरे को इस एज पर इतना अमाउंट चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर ये प्लान क्या करता है, किस तरीके से काम करता है। मान लेते हैं यहाँ पर भी सम एश्योर्ड एग्जाम्पल के लिए एक, अ, 20 लाख रुपीज़ का हम सम एश्योर्ड ले लेते हैं। कस्टमर की एज हो गई यहाँ पर 30 इयर्स और पॉलिसी का ड्यूरेशन हो गया जिसको हम बोलते हैं पॉलिसी टर्म, पॉलिसी टर्म हो गया यहाँ पर 25 इयर्स, ठीक है। सो उसने 25 साल के लिए, 30 साल के पर्सन ने 20 लाख रुपए का यहाँ पर insurance कवर ले लिया। अब इसको हम, क्योंकि मैंने बताया था sum insured is equal to risk cover, तो उसका डे वन से यहाँ पर रिस्क कवर कितना होगा, रिस्क कवर होगा sum insured is equal to 20 lakhs. अगर मान लेते हैं कि आज अगर उसने 30 साल की एज पे प्लान लिया 55 साल तक के लिए, सो यहाँ पर उसको 50 लाख रुपए की मैच्योरिटी मिल रही है, इसको हम बोलते हैं मैच्योरिटी। सो 50 लाख रुपए की उसको मैच्योरिटी मिल रही है जो कि उस प्लान के अंदर, अ, पहले से ही डिसाइडेड है। क्योंकि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर अगर वो प्रीमियम मान लीजिए प्रीमियम दे रहा है तो उसका प्रीमियम लगभग यहाँ पर मान लेते हैं 1 लाख रुपए आता है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं ले रहा हूँ कि 1 लाख रुपए उसका प्रीमियम आ रहा है। सो इस 1 लाख रुपए के अंदर कंपनी क्या करती है, उसका मान लीजिए 15% से लेकर 20% तक उसको रिस्क में डिवाइड कर देती है, रिस्क में चला जाता है वो पैसा, और बाकी का जो पैसा है वो आपका सेविंग वाले कंपोनेंट में चला जाता है। तो यहाँ पर आपका लगभग 80% से 85% तक जो है वो सेविंग कंपोनेंट में चला गया, ठीक है। अगर आपने कंपनी को 1 लाख दिया तो यहाँ पर आपको 15 से 20% आपका चला गया रिस्क में, और यहाँ पर 80 से 25% चला गया सेविंग में, राइट। सो यहाँ पर आपको दोनों चीज़ों का बेनिफिट मिल रहा है। तो आपको यहाँ पर क्या है बेनिफिट कि आपको मैच्योरिटी पे 50 लाख रुपीस मिल जाएंगे, जो कि पहले से डिसाइडेड है, कंपनी ने आपको डिसाइड करके दे दिया, ठीक है। अगर इनकेस आज आपने प्लान लिया और 2 साल बाद, 3 साल बाद, 5 साल बाद कभी भी नॉर्मल मिसहैपनिंग डेथ हो जाती है, सो यहाँ पर आपको सम एश्योर्ड अमाउंट मिल जाएगा।
साथ के साथ आपको बोनस मिल जाएगा जो कि कंपनी का प्रॉफिट्स होता है, ठीक है। सो कंपनी अपना प्रॉफिट एज अ बोनस अपने पॉलिसी होल्डर्स को डिस्ट्रीब्यूट करती है। सभी कंपनीज के अंदर ये बेनिफिट रहता है। इसी तरीके से अगर मान लीजिए कस्टमर को इस वाले प्लान के अंदर एंडोमेंट के अंदर नॉर्मली क्या रहता है कि आप अगर एक्सीडेंटल मिसहैपनिंग हो जाती है, सो ये जो सम एश्योर्ड है इसका आपको टू टाइम्स बेनिफिट मिलता है। मतलब कि आपने अगर 20 लाख का सम एश्योर्ड था तो यहाँ पर आपको 40 लाख रुपीस का बेनिफिट मिलेगा प्लस बोनस, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने बताया एक्सीडेंटल मिसहैपनिंग पे डबल सम एश्योर्ड होता है। मैक्सिमम प्रोडक्ट्स में, मैक्सिमम कंपनीज में ये होता है, हर एक प्रोडक्ट के अंदर नहीं मिलेगा, ठीक है। सो आप ये मत सोचिएगा कि ये जो मैं बता रहा हूँ कि ये मैं एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, ये मैं आपको फंडामेंटल की बात कर रहा हूँ जो मार्केट के अंदर चीज़ें अवेलेबल होती हैं, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर आपको मिलता है डिसेबिलिटी राइडर का बेनिफिट, जिसको हम डी ए बी बोलते हैं नॉर्मली, या फिर फिजिकल हैंडीकैप्ड बेनिफिट बोलते हैं, पी एच, ठीक है। सो यहाँ पर आप डिसेबिलिटी राइडर बेनिफिट अगर लेते हैं या फिर इस प्रोडक्ट के अंदर कई बार इनबिल्ड भी मिल जाता है। सो यहाँ पर आपको क्या मिलता है, टेन परसेंट ऑफ सम एश्योर्ड का बेनिफिट, ठीक है, टेन ईयर्स के लिए, प्लस मैच्योरिटी, और आपका प्रीमियम वेवर हो जाता है। सो यहाँ पर डिसेबिलिटी के अंदर क्या होता है, normally ten percent of sum assured आपको मिल जाता है। अगर मान लीजिए आपका सम एश्योर्ड बीस लाख था तो दो लाख रुपए अगले दो साल दस साल तक मिलेंगे, प्लस पूरी की पूरी मैच्योरिटी मिलेगी और आपका प्रीमियम भी वेवर हो जाएगा, प्रीमियम भी माफ हो जाएगा अगर इनकेस डिसेबिलिटी हो जाती है। सो ये है आपका normally endowment plan. Endowment plan के अंदर मैंने आपको बताया कि किस तरीके से ये आपका वर्क करता है, राइट। सो ये फ्रेंड्स आपको मैंने बताया कि किस तरीके से एंडोमेंट प्लान वर्क कर रहा है। अब इसके क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, क्या-क्या डिटेल्स आपको चाहिए होती हैं, वो हम आगे इस सीरीज के अंदर सीखेंगे कि आपको इन प्लान्स के लिए कैसे काम करना होता है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं कि टर्म प्लान को डिटेल के अंदर प्रेजेंटेशन में कि कौन सा रिस्क कवर किस तरीके से काम करता है। इसके साथ में आपको यहाँ पर मैं बताऊंगा कुछ प्लान्स में जिसके अंदर आपको दिखेगा कि यार चाइल्ड प्लान कैसे वर्क करता है, रिटायरमेंट प्लान कैसे काम करता है। सो हम प्रेजेंटेशन से समझेंगे कि टर्म इंश्योरेंस में कौन सा किस तरीके से बेनिफिट मिलता है, एंडोमेंट में कौन-कौन से प्रोडक्ट्स होते हैं, कैसे उसका बेनिफिट मिलता है। सो अगली वीडियो से लेकर हम कुछ वीडियोस के अंदर हम ये सीखने वाले हैं कि आपको ये बेनिफिट्स प्रेजेंटेशन के थ्रू कैसे आपको दिखने वाले हैं, राइट। सो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक Insurance Advisory Business मतलब कि Life Insurance का बिजनेस शुरू करने के लिए नहीं सोचा है तो आप अभी सोचिए, जिससे कि आपका Passive Income जनरेट हो सके, लोगों को प्रोटेक्ट कर सकें, लोगों की लाइफ को सिक्योर कर सकें और साथ में अपनी इनकम को जनरेट कर सकें। सो फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पर रेगुलर बेसिस पे बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप अपनी इनकम को जनरेट कर सकते हैं, उसका बेनिफिट ले सकते हैं, लाइफ टाइम इनकम जनरेट कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों की जॉब चली गई है, बहुत सारे लोगों के बिजनेसेस में लॉस हुआ है, लेकिन आज की डेट में लोगों के पास एक्टिव इनकम होती है, Passive Income का मॉडल नहीं होता। बट मैं आपको बता रहा हूं कि आप अपनी Passive Income को कैसे जनरेट कर सकते हो। IRDA कोड का एग्जामिनेशन देके वन टाइम फीस पे करने के बाद आप अपना कोड जनरेट कराइए।
जिसके अंदर नॉर्मली 15 से 20 दिन का टाइम लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा है। बट आप अगर एक बार यहाँ पर अपना कोड जनरेट करा के अपना बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर इमीडिएटली महीने के पचास हज़ार से लेकर एक लाख इनकम जनरेट करने की पावर आपको मिल जाती है। सो फ्रेंड्स, मैं आपको रेगुलर बेसिस पर यहाँ पर कंटेंट दे रहा हूँ जिससे कि आप अपने बिजनेस को बढ़ा सकते हैं। आगे इस सीरीज़ के अंदर, इस चैनल के अंदर आपको सेल्स की, लीड जनरेशन की या फिर सोशल मीडिया पे मार्केटिंग करने की ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर इसमें फ्री मिलने वाली है हमारे चैनल के ऊपर। आप यहाँ पर चीज़ें सीख कर अपना बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। So friends, thank you so much. अगर आपको यहाँ पर कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, तो आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन पे आपको मैं अपनी टीम का नंबर दे रहा हूँ, आप उनसे बात कर सकते हैं, अपने क्वेश्चन रेज कर सकते हैं। साथ में अगर आपको अपना रजिस्ट्रेशन कराना है तो डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में आपको मैं यहाँ पर ऑप्शन दे रहा हूँ कि आप अपने डॉक्यूमेंटेशन डायरेक्टली अपलोड करके हमारे साथ insurance advisory business, life insurance का IRDA कोड और POS कोड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन के बाद आपको यहाँ पर कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चन या अपनी क्वेरीज को रेज कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। So friends, thank you so much. अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम सीखेंगे प्रेजेंटेशन या फिर term plan, retirement plan, child plan के प्रेजेंटेशंस के बारे में। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।